Hello everyone, welcome you all on Educational Hix. मैं अभिषेक। तो आज हम लोग चालू करने वाले Class 11 का Chapter 7। सो, जिसने भी अभी तक पुराने वीडियोस नहीं देखे जाओ देखो। हाँ, work energy and power upload हो चुका है, ऑलमोस्ट पूरा ही अपलोड हो चुका है, थोड़ा सा बाकी है, वो भी कल या परसों तक अपलोड हो जाएगा। ठीक है, आज हम लोग ग्रेविटेशन इसलिए चालू कर रहे हैं कि एग्जाम आने वाला है और एग्जाम ओरिएंटेड चैप्टर ये, इससे आप लोग बहुत ज्यादा मार्क्स गेन कर सकते हो। तो चलो चालू करते हैं। सो, क्या चल रहा है, तो ग्रेविटेशन में हम क्या होगा, सबसे पहले क्या देखेंगे कि बहुत सारे क्या हो गए, लोगों को पता चला कि प्लैनेट्स हैं, हाँ प्लैनेट्स है, सन है, तो लोगों ने क्या किया, इसको किस तरीके से अरेंज है ये समझाने की बहुत कोशिश की। तो इसमें बहुत सारे कुछ थियरीज दिए गए। जैसे पहला थियरी क्या था कि, पहला तो नहीं कह सकते पर कुछ फेमस थियरीज क्या थी कि सबसे पहले अर्थ क्या है, सेंटर में है, हाँ, और फिर सन जो है वो क्या कर रहा है, उसके चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है। क्लियर है, पहले ये पता चला। लोगों ने क्या बोला कि अर्थ सेंटर में है, ये अपना अर्थ है, ओ, एक सेकंड, हाँ यहाँ कहीं पे अपना अर्थ है और सन क्या कर रहा है, इसके चारों तरफ गोल गोल घूम रहा है, और बाकी के प्लेनेट भी इसी के चारों तरफ गोल गोल घूम रहे हैं। ठीक है, फिर लोगों को पता चला नहीं नहीं अर्थ सेंटर में नहीं है। ठीक है, तो अब कौन है सेंटर में, तो लोगों ने कहा कि भाई सन है सेंटर में और सारे प्लेनेट सन के अराउंड सर्कुलर ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहे हैं। ठीक है, ये बोला गया। फिर इसके बाद लोगों को पता चला, जैसे हम जान रहे हैं आज, कि नहीं नहीं सन भी सेंटर में नहीं है। एक्चुअली में ये सब जो है, ये सब जो है सारे प्लेनेट और सन खुद, ये खुद भी क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है। ठीक है, किसके अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं ये लोग, तो एक्चुअली में सेंटर ऑफ मास के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं। ये सन है और सन के चारों तरफ जितने सारे प्लैनेट्स हैं ये सब क्या हो रहा है, सन के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहे हैं। और ये जो सारा सोलर सिस्टम है, इसका अगर आप सेंटर ऑफ मास देखोगे तो सेंटर ऑफ मास क्या है, सन के अंदर ही है, ऐसा नहीं कि सन के बाहर है। इसी के लिए सन का ऑर्बिट क्या बहुत छोटा है। अब ये सन का सेंटर है और यहाँ कहीं पे सेंटर ऑफ मास है, ये वाला पॉइंट दिख रहा है, तो इसी के लिए क्या हो रहा है, बहुत छोटा ऑर्बिट ले रहे हैं। हाँ, और अब सन भी सेंटर में नहीं है, रिवॉल्व कर रहा है। तो सन कैसे रिवॉल्व कर रहा है, प्लेनेट कैसे रिवॉल्व कर रहे हैं, तो ये लोग रिवॉल्व किसके अराउंड कर रहे हैं, एक्चुअली में कर रहे हैं गैलेक्सी के अराउंड। हाँ, गैलेक्सी का जो सेंटर है, हाँ सेंटर ऑफ मास, उसके अराउंड ये लोग रिवॉल्व कर रहे हैं। हाँ, कि देखोगे सन भी ऐसे आगे की तरफ मूव कर रहा है, हाँ सन भी ऐसे आगे की तरफ मूव कर रहा है, ऐसे रिवॉल्व होते हुए, और प्लैनेट्स भी क्या कर रहे हैं, सन के अराउंड ऐसे ऐसे घूम रहे हैं।
सन के अराउंड ऐसे ऐसे घूम रहे हैं। तो इस तरीके का कुछ मोशन है। तो अभी के लिए हम लोग इतना डिटेल में नहीं जाने वाले, ठीक है। हम लोग थोड़ा पहले की कॉन्सेप्ट समझेंगे, हाँ, फिर उसके बाद धीरे धीरे हम लोग अर्थ सैटेलाइट तक जाएंगे और बस ये चैप्टर को यहाँ पे रोक देंगे। हाँ, फिर आप जब आगे के लेवल पे, हायर लेवल पे देखोगे तो बहुत सारी चीजें हमें देखने में मिलेंगी। तो आ, सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, तो सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं केपलर्स लॉ, ठीक है। तो केपलर्स लॉ क्या था? हाँ, केपलर्स लॉ क्या था, तो एकदम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग बातें करेंगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट है केपलर्स लॉ। तो देखो इसमें क्या है, इसमें भी तीन लॉ हैं। केपलर्स ने क्या किए, तीन लॉ दिए। तो पहला लॉ क्या है, लॉ ऑफ ऑर्बिट। पहला लॉ क्या है भाई, लॉ ऑफ ऑर्बिट, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, हाँ, लॉ ऑफ ऑर्बिट में हम क्या देख रहे हैं कि केपलर ने क्या बोला कि सन, हाँ मतलब जो प्लैनेट्स हैं वो सन के अराउंड सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहे। प्लैनेट जो है वो सन के अराउंड सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहे, ये हेलिकल पाथ में घूम रहे हैं। कैसे घूम रहे हैं, ओहो हेलिकल नहीं, एलिप्टिकल पाथ में घूम रहे हैं। ये प्लैनेट जो है सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में घूम रहे हैं। अब ये इलिप्स क्या होता है, हाँ तो मैथ्स वाले अभी तक पढ़ लिए होंगे एलिप्स क्या होता है। तो देखो एलिप्स मतलब जैसे सन होता है, सॉरी जैसे सर्कल होता है, सर्कल का क्या होता है, एक सेंटर होता है, सर्कल का एक सेंटर होता है और सारे पॉइंट जो है, हाँ ये सर्कल पर के सारे पॉइंट जो है क्या करते हैं, हाँ सेम डिस्टेंस होता है, रेडियस, सारे पॉइंट सेम डिस्टेंस पे होते हैं रेडियस पे। वैसे ही इलिप्स में भी क्या होते हैं, दो दो फोकाई होते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दो सेंटर की जगह हम लोग क्या बोलेंगे, दो फोकस होते हैं। और ये जो है अगर किसी पॉइंट का तुम डिस्टेंस देखोगे, ये पॉइंट से ये पॉइंट का डिस्टेंस देखोगे या ये पॉइंट से ये पॉइंट तक का डिस्टेंस देखोगे, मतलब अगर ये पॉइंट मैं बोल दूं Q है और ये S है, तो क्या देखोगे कि Q और S का डिस्टेंस जो है दोनों सेंटर C और C dash से क्या है, हमेशा सेम है। अगर इन दोनों का सम, इसका ये है 10, ये है 20, हाँ तो ये क्या होगा, हाँ मैं कहता हूं तब ये क्या होगा, ये होगा 7 और ये होगा 23, दोनों का सम क्या आना है, 30 ही आना है। अब जिसमें आप डिस्टेंस मेजर कर रहे हो, जिस भी क्वांटिटी में डिस्टेंस क्या आना है, हाँ दोनों सेंटर से किसी पॉइंट का डिस्टेंस क्या आना है, सेम आना है, ठीक है। ये होता है आपका एलिप्स, ठीक है। इसके ऊपर मैं एक डेमोन्स्ट्रेशन भी लेके आऊंगा जल्दी, ठीक है, एलिप्स को समझाने के लिए, जिसमें हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे। लेजर से मैं इसको आ, कुछ करके दिखाऊंगा ताकि आपको क्या हो सके, एलिप्स अच्छे से समझ में आए। या फिर आप कभी कोई साइंस सिटी में जाओगे तब भी आपको क्या देखने वाले हैं, एलिप्स देखने को मिलेगा। वहां पे, वहां पे भी कुछ चीजें होती हैं जो मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ये अपना लॉ ऑफ ऑर्बिट, जिसमें क्या बोल रहा है कि सारे प्लेनेट जो हैं, सारे प्लेनेट जो होते हैं वो कैसे होते हैं, एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव करते हैं और सन जो है किसी एक सेंटर पे होता है। लेट ये क्या है आपका दो फोकस है, जिसमें से किसी एक फोकस पे कौन है, सन है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, ये प्लेनेट रिवॉल्व कर रहा है सन के अराउंड, ठीक है। अब कहोगे यार सन, सन छोटा दिख रहा है, प्लेनेट बड़ा दिख रहा है, तो लो ये सन बड़ा बना दे रहा हूं अभी के लिए, पर हम किसकी बात करते हैं कि सन के सेंटर की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। ये सन का क्या है, सेंटर। तो ये हुआ अपना लॉ ऑफ ऑर्बिट। अब दूसरा लॉ क्या है, सो, दूसरा लॉ है आपका लॉ ऑफ एरिया। क्या है भाई, लॉ ऑफ एरिया। ये क्या बोल रहा है, तो लॉ ऑफ एरिया बोलता है कि जो भी प्लैनेट्स हैं वो क्या करते हैं, सेम टाइम इंटरवल में सेम एरिया स्वीप आउट करते हैं। स्वीप आउट करते हैं मतलब जैसे अब मैं बोलूं ये देखो ये वापस से एलिप्स बनाया मैंने, हाँ यहाँ पे अपना सन है, ये है सन, और जो है प्लेनेट क्या कर रहा है, पहले यहाँ पे था, कुछ टाइम बाद यहाँ पहुंच गया, कुछ टाइम बाद यहाँ पहुंच गया। हाँ, जब मैं इस पोजीशन पे प्लेनेट को ऑब्जर्व कर रहा था, यहां से इतने मूवमेंट के लिए मैंने प्लेनेट को ऑब्जर्व किया। अब क्या हो रहा है कि मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि प्लेनेट अभी इधर है, कुछ टाइम बाद यहाँ पहुंचा, तो मैं क्या देख रहा हूं, दोनों के लिए टाइम जो है, टाइम गैप क्या है, सेम, डेल्टा टी। हाँ, इसको बोलते हैं, चलो क्या बोल दिया जाए, पी से पी वन, एस, एस तो सन है, हाँ तो इसको क्या नाम दे देते हैं, क्यू से क्यू वन। हाँ, पॉइंट पी से पी वन पहुंचने में जो टाइम लग रहा है वही सेम टाइम क्या लग रहा है, क्यू से क्यू वन पहुंचने में लग रहा है। तो अगर मैं देखूं दोनों का एरिया, तो एरिया क्या कर रहा है, ये सेम एरिया स्वीप आउट कर रहा है। ये जो एरिया है, हाँ पी पी वन एस का, और ये जो इस सेक्टर का एरिया, दोनों ही क्या है, सेक्टर बन रहे हैं, दोनों ही सेक्टर का एरिया क्या है, सेम है। हाँ दोनों, ये दोनों एरिया क्या है, सेम है। यही क्या है आपका लॉ ऑफ एरिया, जिसमें क्या बोला उसने कि प्लेनेट जो है, हाँ सेम टाइम इंटरवल में सेम एरिया स्वीप आउट करते हैं। ठीक है, क्लियर है। अब अगर इसको प्रूव करना चाहें हम लोग तो प्रूव कैसे होगा, तो देखो मैं क्या बोलता हूं, लेट ये क्या बन रहा है, ये देखो ना ये वाला शेप जो है एस क्यू क्यू वन, ये क्या बन रहा है, ट्रायंगल बन रहा है। हाँ S Q Q one triangle बन रहा है। तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, ये मैं क्या बोलता हूँ, ये चलो ये क्या है भाई अपना बेस है, ठीक है। अब जो प्लेनेट मूव कर रहे हैं, प्लेनेट की यहाँ पे स्पीड क्या है, टेंजेंट लो तो प्लेनेट का स्पीड है v, planet का स्पीड है v। तो क्यू क्यू वन कितना होगा, uh, जब टाइम डेल्टा टी लग रहा है तो distance, distance covered by, by planet in time delta t is equal to v delta t, बराबर। कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है भाई, v delta t distance cover कर रहा है। इस डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या आना है, v into time है ना, वेलोसिटी इंटू टाइम है ना, ठीक है। अब ये हो गया डिस्टेंस कवर। अब ये जो इसका पोजीशन वेक्टर, मैं कहता हूं पोजीशन वेक्टर क्या है, आर। पोजीशन वेक्टर क्या है, प्लेनेट का आर है, हाँ, क्यू पोजीशन के लिए। तो अब अगर मैं एरिया खोजना चाहूं तो एरिया क्या होता है, ट्रायंगल का area, area of triangle S Q Q one, हाँ, is equal to half, half height into base, half height into base, ठीक है। तो अब ये क्या है, हाइट क्या है, तो देखो ये जो है यहाँ पे वेलोसिटी और इसके बीच में एंगल क्या बन रहा है, 90, और v जो एक्चुअली क्या है, बेस पूरा ये 90 ही बनाता, यहाँ पे मैंने दिखाने के लिए ऐसे दिखा, बाकी ये कैसा दिख रहा है आपको, ये जो पोर्शन है ये कैसा है, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। तो v क्या होता है, v जो होता है, चलो मैं इसको बना ही देता हूँ यहाँ पे, हाँ, v जो होता है वो कैसा होना है आपका, आ, एक सेकंड, हाँ, v जो होना था कुछ इस तरीके से, v का डायरेक्शन देता था कुछ ऐसा आता, और ये पॉइंट है आपका Q1, ठीक है, ऐसा, ठीक है। तो अब तो हाइट इनटू बेस, हाइट क्या है, हाफ, हाइट की जगह कौन आना है, R cross V delta T, और एरिया कैसे शो कर रहा हूं मैं, डेल्टा ए, एरिया किससे शो कर रहा हूं, डेल्टा ए। तो ओके, तो अब ये डेल्टा टी डिवाइड में इक्वल टू के इस साइड आया तो Delta A by delta T multiply में था, इधर आया तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। हाँ, एम का multiply R cross M V upon M, R cross M V. M V क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, मतलब momentum. One upon two M R cross P. अब ये चीज क्या है, आर क्रॉस पी क्या होता है भाई, आर क्रॉस पी होता है अपना एंगुलर मोमेंटम। तो delta A by delta T क्या हो जाना है, delta A by delta T हो जाएगा आपका one upon two M L. और एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, कंजर्व। मास कभी चेंज होने वाला क्या प्लेनेट का? नहीं। एंगुलर मोमेंटम क्या है, कंजर्व है, मतलब वो भी क्या है, कांस्टेंट है, वो भी चेंज हो नहीं रहा है। तो अब देखो change in area with respect to change in time क्या है आपका, कांस्टेंट है। हाँ, ऐसा कह सकते हैं। तो क्या हो रहा है, प्लेनेट क्या कर रहा है, हर सेम टाइम इंटरवल में सेम स्पीड, सॉरी हर सेम टाइम इंटरवल में सेम एरिया क्या कर रहा है, स्वीप आउट करता है। अब जब स्पीड की बात आ ही गई है तो स्पीड भी देख लेते हैं। तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है प्लेनेट के लिए, ये जो प्लेनेट है, हाँ अब देख रहे हो जब सन के नजदीक आया तो इतना सारा डिस्टेंस कवर कर गया, इतना सारा डिस्टेंस कवर कर गया, और जब सन से दूर था तो इतना सा डिस्टेंस कवर कर रहा है। ठीक है, तो हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि जब प्लेनेट क्या हो रहा है, सन के नजदीक आ रहा है, प्लेनेट सन के नजदीक आ रहा है तो उसकी स्पीड क्या हो जा रही है, बढ़ जा रही है, और जब दूर जा रहा है तो स्पीड क्या हो रही है भाई, घट जा रही है। समझे, जब नजदीक आया तो स्पीड क्या हो जा रही है, बढ़ जा रही है, और दूर जा रहा है तो स्पीड घट जा रही है। इसी के लिए आप देखते हो कोई मौसम क्या होता है, छोटा होता है, कोई बड़ा होता है। तो अब क्या किया जाए, हाँ अब मैं जान रहा हूं कि एंगुलर मोमेंटम क्या रहना है, कांस्टेंट रहना है, तो वापस से थोड़ा सा एलिप्स और मैं एक्सप्लेन करता हूं कि ये जो है, ये है अपना और थोड़ा एलिप्टिकल शेप जो है, हाँ चला लो इसको, हाँ राइटिंग थोड़ी सी, मतलब ड्राइंग हमेशा से गंदी रहा। हाँ ड्राइंग के लिए मैं सच बता रहा हूँ, ड्राइंग के लिए मैंने बहुत ट्राई किया, स्कूल में बहुत मार भी खाया, पर ड्राइंग मेरी सुधरी नहीं, तो अब कुछ नहीं कर सकते, इसका चलाना ही पड़ेगा। तो ये जो है, हाँ ये क्या है आपका एलिप्स के दो सेंटर हैं, हाँ दो फोकस है। अब ये जो है, जो सबसे दूर का पॉइंट होता है, हाँ ये यहाँ पे सन है ना, सन से जो सबसे दूर का पॉइंट होता है इसको हम क्या बोलते हैं, एपीहीलियन। और जो सबसे नजदीक का पॉइंट होता है सन से, वो क्या होता है, पेरीहीलियन। ये एक सेंटर से डिस्टेंस है, दोनों से नहीं, दोनों से डिस्टेंस क्या होता है भाई, सेम होता है। तो अब क्या होगा कि मैं कहूं कि अब स्पीड की बात कर रहे हैं तो एंगुलर मोमेंटम क्या होना है, सेम रहने वाला है। एंगुलर मोमेंटम क्या है, कंजर्व है, तो angular momentum at point P is equal to angular momentum at point A.
हाँ ये P का डिस्टेंस क्या है, सन से P का डिस्टेंस है आरपी, और A का डिस्टेंस क्या है, आर ए, ठीक है। तो angular momentum at point P, मतलब एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, अभी देखा आपने आर क्रॉस पी, तो प्लैनेट के पोजीशन और उसके वेलोसिटी के बीच एंगल क्या है, एंगल है 90। आप ऐसा लिखना चाहो R P cross momentum P at point P, हाँ तो और यहाँ पे R A cross angular momentum at point A, तो क्या, सॉरी एंगुलर नहीं, linear, linear momentum at point A, तो इन दोनों के बीच एंगल क्या है 90। तो ये क्या होना है, आर पी, हाँ पी पी साइन 90, ये R A P A sine 90, sine 90 is 1, ठीक है। तो आर पी अपॉन क्या करते हैं हम लोग, आर पी और पी पी मतलब mass into velocity at point P. Mass तो क्या रहने वाला है, प्लेनेट यहाँ है फिर यहाँ आ गया तो क्या मास चेंज हो जाएगा, मास चेंज होने वाला नहीं है, मास तो सेम रहेगा। फिर R A M V A, M से एम गया तो R P V P is equal to R A V A, तो ये क्या होना है, R P V P is equal to R A V A. तो अब क्या करता हूं मैं, V P by V A is equal to क्या हो जाना है, R A by R P, ठीक है। तो अब देखो इसका मतलब आर ए क्या है, सबसे ज्यादा डिस्टेंस है, हाँ सन से सबसे बड़े डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, एपीहेलियन। तो जब आर ए बड़ा है, आर ए बड़ा है तो वेलोसिटी क्या है, एट पेरीहेलियन बड़ी है, हाँ वेलोसिटी क्या है, पेरीहेलियन की बड़ी है, हाँ। और जब आर पी छोटा है, हाँ आर पी छोटा होगा तो वी ए छोटा होगा, हाँ। इसका मतलब क्या है, हाँ कि इसको ये देखो एक सेकेंड, सो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि V P upon V A is equal to R A upon R P, ये रेशियो है। आर ए क्या है, बड़ा है आर पी के कंपैरिजन में, तो ये क्वांटिटी क्या है, ग्रेटर देन 1 है। तो देखो जब आर ए ग्रेटर है आर पी से, जो ऑब्वियस सी बात होती है, एपीहेलियन मतलब सन से सबसे दूर का पॉइंट और पेरीहेलियन मतलब सन से नजदीक का पॉइंट, ठीक है। जिसको नहीं दिख रहा है देखो फिगर में, देखो फिगर दिख रहा है, हाँ पेरीहेलियन सन से सबसे नजदीक है और एपीहेलियन सबसे दूर है, तो आर ए क्या है, बड़ा है आरपी से। तो इसी टाइम क्या हो रहा है यहाँ पे, हाँ VP upon VP upon VA क्या है, ग्रेटर देन वन है। इसका मतलब velocity at perihelion is greater than velocity at aphelion, समझ रहा है? तो ऐसा होता है, ठीक है। वेलोसिटी एट पेरीहेलियन क्या होना है, बड़ा होना है, किसके कंपैरिजन में, एपीहेलियन का। इसका मतलब जब पेरीहेलियन नजदीक का पॉइंट है, जब नजदीक आया प्लैनेट सन के नजदीक आया तो उसकी स्पीड बढ़ गई, और जब सन से दूर गया तो उसकी स्पीड घट गई, ठीक है। सो अब हम लोग मूव करते हैं केपलर के थर्ड लॉ के ऊपर, ठीक है। तो केपलर का थर्ड लॉ क्या है, अम, बताओ मेरे को कोई भी। सॉरी ये, हाँ, ठीक है। तो अब केपलर का थर्ड लॉ है लॉ ऑफ पीरियड। क्या है भाई, लॉ ऑफ पीरियड। यहां पे क्या होना है लॉ ऑफ पीरियड में, आप देखोगे क्या बोल रहा है कि प्लैनेट जो है, प्लैनेट जो है एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम तो रहे हैं, पर इनका टाइम पीरियड जो है, टाइम पीरियड जो है किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, हाँ, टाइम पीरियड का square is proportional to cube of semi major axis. अब ये सेमी मेजर एक्सिस क्या है, तो देखो ये अपना था क्या, पेरीहेलियन, और यहाँ कौन था, एपीहेलियन, ठीक है। तो पेरीहेलियन सन से सबसे नजदीक का पॉइंट था, एपीहेलियन सबसे दूर का पॉइंट था। ये किसके ऊपर, मेजर एक्सिस के ऊपर है। ये लोग किसके ऊपर है, मेजर एक्सिस। दिख रहा है ये एक्सिस सबसे बड़ी है, और ये जो है ये क्या है, सेंटर है। हाँ ये क्या है, सेंटर है। अब सेंटर से इसको कट कर रहा है तो ये क्या है, हाँ बी सी। हाँ ये बी सी क्या है, सबसे छोटा लाइन, ये जो है माइनर एक्सिस है। बी सी क्या है आपका, माइनर एक्सिस है, छोटा वाला है ना। और पी ए क्या है भाई, मेजर एक्सिस है, ठीक है। तो अब ओ से पी तक के डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, ए। ओ से ए तक के डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, ए। ओ से बी तक के डिस्टेंस को स्मॉल बी, और ओ से सी तक के डिस्टेंस को भी क्या बोलते हैं, स्मॉल बी। तो टाइम पीरियड का स्क्वायर क्या है, cube of semi major axis. ये है आपके केपलर्स के तीनों लॉ, ठीक है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट अभी कौन सा दिख रहा है, law of area, second law जो देखा आपने। हाँ ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये करना ही, ठीक है, हो सकता है लॉ ऑफ एरिया पूछ भी ले और आ भी जाए एग्जाम में, दोनों प्रूफ भी आ जाए, ठीक है। सो अब मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, बराबर। क्या है next topic, universal law of gravitation. एकदम सिंपल है, हमने नाइन्थ में पढ़ भी रखा है। यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या बोलता है कि अगर यहाँ पे दो, क्या है भाई, दो मास ऑब्जेक्ट है, एक है m1 और एक कौन है, m2, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये m1 का जो पोजीशन वेक्टर है ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, ये क्या है, r1, ठीक है। m2 का जो है ये क्या है, r2, ठीक है। अब m1 से m2 के बीच का डिस्टेंस क्या है, m1 से m2 के बीच का डिस्टेंस जो है, जब हम स्केलर फॉर्म में देख रहे हैं, अभी के लिए मैं पहले क्या बताऊंगा स्केलर फॉर्म में, हाँ, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, हाँ ये थोड़ा कुछ ज्यादा ही डिजाइन वाला हो गया, बाकी चलेगा। हाँ तो अब ये देखो, इनके बीच का डिस्टेंस जो अभी के लिए मैं क्या बोल रहा हूँ, आर है। m1 से m2 के बीच का डिस्टेंस क्या है, आर है, स्केलर फॉर्म में। जब वेक्टर फॉर्म आएगा तो कहानी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखो क्या होना है। अम, सो न्यूटन ने क्या बोला, gravitational force is always attractive in nature. Newton ने क्या कहा, gravitational force is always attractive in nature. हाँ, पर ये फोर्स की वैल्यू क्या है, अट्रैक्टिव तो है, एप्पल को नीचे गिरते देख लिया तो समझ रहा है कि हाँ अर्थ क्या कर रहा है भाई, हमेशा अट्रैक्ट कर रहा है, पर वैल्यू क्या है? तो वैल्यू के लिए बोला क्या कि force is directly proportional to the, हाँ, gravitational force is directly proportional to the product of masses, product of their masses, and inversely proportional to the, inversely proportional to the square of the distance between them, square of the distance between them. अब ये दोनों क्या है, प्रोपोर्शनैलिटी है, प्रोपोर्शनैलिटी वन, प्रोपोर्शनैलिटी टू। इस प्रोपोर्शनैलिटी से क्या पता चलता है कि भाई अगर प्रोडक्ट ऑफ मासेस बढ़ेगा, हाँ, तो क्या होगा, फोर्स बढ़ेगा, डिस्टेंस बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा। जनरली हुआ क्या, तो हमारे पास ऐसे एक्सपेरिमेंट होते हैं। हाँ मतलब क्या कर रहा है कि एक मास है एम एम वन एक एम टू तो एम वन क्या कर रहा हूँ मैं इंक्रीज कर रहा हूँ। एम वन इंक्रीज कर रहा हूँ तो मैं क्या देख रहा हूँ कि फोर्स बढ़ रहा है। और अगर मैं एम वन डिक्रीज करता हूँ तो फोर्स घट रहा है। अब ऐसे ही अगर एम टू इंक्रीज करूँ तो फोर्स बढ़ रहा है एम टू डिक्रीज करना तो फोर्स घट रहा है। इसका मतलब फोर्स क्या हो रहा है? दोनों मास पे डिपेंड कर रहा है। तो दोनों मास पे कैसे डिपेंड कर रहा है? तो ये क्या पता चल रहा है कि प्रोडक्ट से। मतलब अगर मैं m1 क्या कर दूं, डबल कर दूं तो फोर्स भी क्या हो गया, डबल हो गया। M2 triple कर दूं तो फोर्स क्या हो गया, थ्री टाइम्स हो गया। हाँ, अब ऐसा नहीं है कि दोनों पे डिपेंड करे तो हर बार क्या हो, प्रोडक्ट ही हो, एडिशन भी हो सकता है, सब्सट्रैक्शन भी हो सकता है, डिवीजन भी हो सकता है, ठीक है। पर प्रोडक्ट पे ही क्यों डिपेंड कर रहा है कि एक मास अगर दो टाइम बढ़ा तो फोर्स क्या हो गया, डबल हो गया। अब ये टू टाइम बढ़ रहा है, एम वन टू टाइम बढ़ रहा है, एम टू थ्री टाइम बढ़ रहा है, तो फोर्स में देख रहा हूँ सिक्स टाइम बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि किसके ऊपर डिपेंड है भाई, प्रोडक्ट के ऊपर। और दूसरा आर स्क्वायर. हाँ, अब क्या हो रहा है, ये आर से क्या से पता चल रहा है कि आर के ऊपर क्यों, तो आर के स्क्वायर के ऊपर ही क्यों है? मेन क्वेश्चन ये है। डिस्टेंस के ऊपर बोलते तो आर लिखने की जरूरत है, आर स्क्वायर लिख सकते थे, आर क्यूब लिख सकते, आर पे आर फोर लिख सकते, स्क्वायर ही क्यों? तो देखो अब क्या हो रहा है, जब ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो, तो जब मैं क्या कर रहा हूँ, डिस्टेंस इंक्रीज कर रहा हूँ, डिस्टेंस इंक्रीज कर रहा हूँ तो फोर्स क्या हो रहा है, रैपिडली डिक्रीज कर रहा है। कि अगर मैं आर वन रख रहा हूँ तो फोर्स की कुछ वैल्यू आई एफ, अब are to कर दिया तो फोर्स की वैल्यू क्या हो गई, फोर टाइम कम हो गई, थ्री कर दिया तो नाइन टाइम कम हो गई। हाँ, तो इसका मतलब यह है कि भाई किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, आर स्क्वायर के। और जब आर स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है तो हम क्या बोलते हैं, ये इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। क्या कर रहा है भाई, इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। अभी तुम लोग इलेवेंथ में हो, अगले साल तुम लोग को ये बार बार पढ़ना इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या होता है। तो इसमें क्या हो रहा है, जो क्वांटिटी है वो क्या हो रहा है, आर स्क्वायर के ऊपर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट, हाँ दोनों प्रोपोर्शनैलिटी कंबाइन कर देते हैं हम लोग। हाँ दोनों प्रोपोर्शनैलिटी कंबाइन करूंगा तो क्या होना है, force is directly proportional to, इसको लिख देते हैं वर्ड में पहले, combining, combining the proportionality, तो ये क्या होना है, force is directly proportional to M one M two by R square, ठीक है। ये खाली प्रोपोर्शनैलिटी। अब क्या करूं मैं, प्रोपोर्शनैलिटी हटा रहा हूं। हाँ प्रोपोर्शनैलिटी हटाने जाऊंगा तो क्या करना पड़ेगा, कोई एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा भाई, कोई एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कांस्टेंट क्या है, कांस्टेंट है कैपिटल जी, हाँ जिसको हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक है। G M one M two by R square, ठीक है।
सो ये आया अपना force G M one M two by R square. Clear है? तो अब ये क्या है, फोर्स का मैग्नीट्यूड, मतलब स्केलर फॉर्म। अब किसकी बात करते हैं हम लोग, वेक्टर फॉर्म की, ठीक है। तो अब कुछ नहीं कर सकते, डायग्राम वापस से बनाना पड़ेगा। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब यहाँ पे वापस से मैं डायग्राम बनाता हूं, ठीक है। ओके, ये है मास m1, हाँ यहाँ कहीं पे है मास m2, ये है m1, ये है m2, हाँ ओहो, ये m1, ये m2। इसका पोजीशन क्या है, हाँ इसका पोजीशन वेक्टर है भाई r1 और इसका पोजीशन वेक्टर है r2। अब जब बात कर रहे हैं वेक्टर की, तो तुमको तो पता है ना कि ये डिस्टेंस क्या है, r है, डिस्टेंस तो r है। पर जैसे मान लिया जाए मैं हूं और आपके प्रेम सर हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे पर, मतलब एक दूसरे को पुश करने वाले, मैं उनको धक्का देने वाला हूं, तो मैं क्या करने वाला हूँ, फोर्स लगाने वाला हूँ सर के ऊपर। तो कैसे होगा, तो अब अगर मैं सर के ऊपर फोर्स लगाना चाह रहा हूँ, जैसे मान लिया जाए ये वहां से m1 और ये क्या हूँ, ये मैं हूँ और ये आपके प्रेम सर, ठीक है। अब मैं प्रेम सर के ऊपर फोर्स लगाने वाला हूँ, उनको ऐसे पुश करने वाला हूँ, धक्का देने वाला हूँ, तो क्या होगा, कैसे फोर्स लगाऊंगा, तो मैं क्या करूंगा, अपना हाथ बढ़ाऊंगा, अपना हाथ बढ़ाऊंगा तब जाके धक्का लगेगा ना, कि अपने आप ऐसे लग जाने वाला है। कोई साउथ की या चाइनीज मूवी चल रही है ऐसे किया और प्रेम सर उड़ गए, ऐसा कुछ होने वाला है क्या, नहीं। तो अब यहां से जो है, तो मैं क्या कहूंगा कि vector leading from m1 to m2, vector leading from m1 to m2। जैसे मैं अभिषेक हूं और मैं प्रेम सर के ऊपर फोर्स लगाना चाह रहा हूं, तो क्या करूंगा, मैं हाथ कैसे बढ़ाऊंगा, मेरे से प्रेम सर तक हाथ बढ़ाऊंगा ना, तो वेक्टर कहां से लीड करेगा, vector leading from Abhishek to Prem sir, ठीक है। तो अब ये जो है m1 to m2 को कैसे लिखूंगा मैं, ये होगा आपका vector leading from 1 to 2, बराबर ऐसे। और ये क्या है, अब फोर्स किसके ऊपर लग रहा है, 2 के ऊपर, तो इसको मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा कैसे, force on 2 due to 1, क्या चल रहा है भाई, वेक्टर फॉर्म है वही ग्रेविटेशनल फोर्स ही, हाँ समझे, vector form of gravitational force. तो हो क्या रहा है, force on 2 due to 1। तो अब क्या होना है, वेक्टर फॉर्म लिख तो दिए, हाँ मैग्नीट्यूड चेंज होगा क्या, मैग्नीट्यूड तो वही रहने वाला है, हाँ तो अगर वेक्टर देखो या ना देखो मैग्नीट्यूड चेंज होगा क्या, नहीं। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, G M one M two upon distance का स्क्वायर। डिस्टेंस क्या है भाई? आर स्क्वायर ही है। चाहे तो अभी के लिए मैं इसको बोलता हूं आर टू वन वेक्टर का स्क्वायर। अब किसी वेक्टर का स्क्वायर कर दोगे तो क्या हो जाना है, क्वांटिटी क्या हो जाएगी, स्केलर हो जाएगी, ठीक है, जो हमने लास्ट वीडियोस में देख रखा है जब वर्क एनर्जी एंड पावर पढ़ रहे थे। तो अब ये तो पूरी क्वांटिटी, जी भी स्केलर, मास एम वन भी स्केलर, एम टू भी स्केलर, are to one का are to one भी स्केलर है। तो अब किया क्या जाए, हाँ वेक्टर कैसे हुआ फोर्स? तो मैं मैग्नीट्यूड बदलना नहीं चाह रहा, तो मैं क्या करूंगा, किसी यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई करूंगा। यूनिट वेक्टर क्या होता है? यूनिट वेक्टर मतलब ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड क्या होता है वन, और वो क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन शो करता है। तो यहां पे यूनिट वेक्टर क्या है, R two one cap, R two one cap, ठीक है, कैप लगाएंगे। और कैप क्या शो करता है, यूनिट वेक्टर शो करता है। और फोर्स कैसा है, अट्रैक्टिव इन नेचर है, तो यहाँ पे क्या शो करेंगे, माइनस। क्लियर? एफ टू वन क्या, minus G M one M two R two one square R two one cap, ठीक है। अब ये जो है इस चीज को आप क्या लिख लो, एफ टू वन लिख लो आप लोग, minus G M one M two upon R two one square को मैं लिखता हूं, सॉरी, ये are to one क्या है, हाँ देखो अभी हमने देखा था, ये are to one क्या होता है भाई, आर होता है, याद है ना। मैग्नीट्यूड क्या आने वाला है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस क्या है, आर है, बस अब की बार डायरेक्शन क्या है, वन से टू की तरफ है। वेक्टर कैसा लीड कर रहा है, वन टू टू, इसका मतलब डायरेक्शन क्या है, वन से टू पर, वैल्यू तो ऐसा ही है ना, पांच मीटर था, हाँ पहले पांच मीटर ही है, हाँ तो अब क्या होने वाला, डायरेक्शन बोल रहा हूँ अभिषेक से प्रेम सर की तरफ है, ठीक है। तो ये क्या है, पांच मीटर ही रहना है, बस डायरेक्शन बोल सकते हो। तो ये क्या है, R square R two one cap, clear है। अब जब मैं प्रेम सर को धक्का मारूंगा तो प्रेम सर ऐसे खड़े रहेंगे क्या चुपचाप, इन्होंने भी तो धक्का मारना है मुझे। तो फोर्स क्या होना है, force on one due to two. अब की बार क्या हो रहा है, प्रेम सर हाथ बढ़ाएंगे मेरे को धक्का मारने के लिए, तो कैसा वेक्टर लीड करेगा, वेक्टर will lead कुछ इस तरीके से, vector leading from two to one. तो vector leading from two to one कैसे लिखूंगा मैं, vector leading from two to one, बराबर जो लीड कर रहा है वो बाद में, और कहां पहुंच रहा है, वन पे पहुंच रहा है ना, तो ऐसे, तो force on one due to two इसको पढ़ूंगा कैसे, force on one due to two. देखो पढ़ते टाइम इसको ध्यान देना, ये बोलते हैं फोर्स कैसा वन के ऊपर लग रहा है, किसकी वजह से, टू की वजह से। टू वाला फोर्स लगाना है, मतलब हाथ किसने बढ़ाना है, टू वाले ने बढ़ाना है ना भाई। धक्का कौन मारेगा, टू वाला धक्का मारेगा तो किसको फोर्स लगेगा, वन वाले को फोर्स लगेगा, तो हाथ किसको बढ़ाना पड़ेगा, टू वाले को। तो देखो इसको ऐसे बोलते हैं, हाँ, so F one two G M one M two, चाहे अब प्रेम सर मुझ तक हाथ बढ़ाए या मैं प्रेम सर तक हाथ बढ़ाऊं, डिस्टेंस तो हम दोनों के बीच सेम ही, सेम ही है, हाँ तो रहना आर ही है। तो यहाँ पे मैं आर स्क्वायर लिखूं तो किसी को कोई दिक्कत, हाँ चाहे तो आप आर वन टू का स्क्वायर भी लिख सकते हो, ठीक है। और इसको शो कर दो मैग्नीट्यूड में ही, हाँ क्योंकि स्केलर क्वांटिटी है, G M one M two R square, ये हो गया आपका vector leading from two to one का कैप, किस में, माइनस, ठीक है। अब अभी जो है खत्म नहीं हुआ, न्यूटन बाबा खोज के गए हैं, तो न्यूटन बाबा अपने तीनों लॉ भी तो यहाँ लगा देंगे। तो हम किसकी बात करेंगे, न्यूटन के थर्ड लॉ की। अब इसमें क्या न्यूटन का थर्ड लॉ वेरीफाई हो रहा है? अब जो एम वन फोर्स लगा रहा है एम टू के ऊपर, क्या अब उतना ही फोर्स एम टू लगा रहा है एम वन के ऊपर? अब उसमें बहुत सारी बातें हैं कि ये जो फोर्सेस लगने वाले हैं, अब मैं और प्रेम सर वो, वो वाली बात नहीं चलेगी यहाँ पे, वो तो खाली समझाने के लिए था कि देखो क्या होता है जब हम न्यूटन का थर्ड लॉ देखते हैं तो दो मासेस क्या करते हैं, एक दूसरे के ऊपर फोर्सेस लगाते हैं। Action is equal and opposite to reaction. Action और रिएक्शन दोनों ही क्या है, फोर्स है। और ये क्या होते हैं, सेम इंस्टेंट पे होते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने पहले प्रेम सर को मारा फिर अब प्रेम सर बदला लेने आएंगे, रिएक्शन होगा, नहीं, वो आपका न्यूटन का थर्ड लॉ नहीं, सेम टाइम पे ही हो जा रहा है। हाँ सेम टाइम पे जब मैं इसको फोर्स लगा रहा हूं ऐसे, तभी क्या हो रहा है, इस पेन के ऊपर भी फोर्स लग जा रहा है सेम टाइम पे ही, ठीक है। तो ऐसा तो उसको बोलते हैं action reaction pair, same time पे होता है, बाद में नहीं होने वाला, कोई भी टाइम गैप होगा नहीं। तो अब पहले क्या करते हैं हम लोग, ये are to one cap और ये आर वन टू कैप को समझने की कोशिश करते हैं। कैप है मतलब क्या होता है, यूनिट वेक्टर है ना भाई, आर टू वन कैप मतलब R two one vector upon magnitude of R two one, ठीक है। यूनिट वेक्टर कैसे खोजते हैं भाई, जिसका भी यूनिट वेक्टर खोजना है आप उस, उस वेक्टर को उसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, कर दिया डिवाइड। आर टू वन पढ़ो इसको कैसे पढ़ोगे, vector leading from one to two, तो वन टू टू है मतलब फाइनल कौन है, टू है, इनिशियल कौन है, वन, तो ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, तो R two minus R one और are to one का कैप क्या होना है, आर, ठीक है। अब आर वन टू कैप क्या होगा, आर वन टू कैप होगा R one two vector upon R one two का मैग्नीट्यूड। क्लियर है? तो होना क्या है, पढ़ो इसको कैसे पढ़ोगे, vector leading from two to one, तो ये क्या होना है, R one minus R two upon R. अब क्या करता हूं मैं, माइनस कॉमन ले लेता हूं, माइनस कॉमन लो यहाँ पे, थोड़ा सा ये दोनों इक्वेशन की जरूरत है मुझे आगे। हाँ, तो माइनस कॉमन लूंगा तो आर वन टू कैप क्या होना है, माइनस कॉमन, तो जो प्लस है वो माइनस, तो R two minus R one upon R. ठीक है, अब ये देखो R two minus R one upon R क्या है भाई, आर टू वन कैप है, दिख रहा है, R two minus R one upon R क्या है, आर टू वन कैप है, तो इसको ऐसे लिख सकता हूं R one two cap is minus of, is minus of R two one cap. अगर ऐसे बोलोगे तो होना क्या है, हाँ ये माइनस गायब हो जाएगा। तो अब देखो यहां पे, यहां से क्या बोल सकता हूं, अगर मैं एफ वन टू में, हाँ इसको बोलते हैं इक्वेशन वन लेट, इसको बोलते हैं टू, इसको बोलते हैं equation three. From, from equation two and three क्या होना है, एफ वन टू के vector is equal to G M one M two R square minus of R one two, हाँ माइनस ऑफ आर वन टू, या फिर सिर्फ आर वन टू क्या को क्या लिख सकता हूं मैं, minus of, oh minus of R two one cap, minus of R two one cap, minus से माइनस गया, ये चीज क्या हो गया अब, G M one M two R square R two one cap, दिख रहा है, G M one M two R square R two one cap, बच क्या जा रहा है, माइनस बच जा रहा है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, F one two is equal to, अगर मैं दोनों में माइनस का मल्टीप्लाई कर दूं, खाली ऐसे बाहर दिखा रहा हूं मैं, माइनस का मल्टीप्लाई कर दूं यहाँ पे भी यहाँ पे भी, तो माइनस माइनस क्या हो जाना है, प्लस हो जाएगा। तो एफ वन टू क्या है, minus of F two one, force on one due to two is equal to force on two due to one, but in opposite direction. Direction क्या है भाई, अपोजिट है। मैं ऐसे फोर्स लगा रहा हूं तो प्रेम सर क्या करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे, ठीक है, ऐसा, ठीक है। अभी के लिए मानते हैं हम दोनों क्या है, मास पार्टिकल है, ठीक है। सो ये है आपका हाँ हाँ universal law of gravitation in vector form और स्केलर फॉर्म, जिसको चाहिए आ, क्या कर सकते हैं, मेरे साथ लिखते जाओ, एक तो बार बार स्क्रीनशॉट ले पाना थोड़ा मुश्किल काम है। हाँ चलो फिर भी मैं देखता हूँ, छोटा करने के बाद क्या हो रहा है। हाँ छोटा करके दिख तो रहा है, ले लो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो सो अब मूव करते हैं नेक्स्ट। ओके, तो अब अपना नेक्स्ट टॉपिक है द ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, बराबर। ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट क्या चीज है, तो आया क्या, कैवेंडिश का एक्सपेरिमेंट। हाँ कैवेंडिश का एक्सपेरिमेंट है कि ये है, अब, अब दो मास ऑब्जेक्ट ले रहे हैं हम लोग। हाँ द ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। हाँ तो अब हो क्या रहा है, ये एक थ्रेड लिया, हाँ थ्रेड है, और इससे क्या कर रहा है, ये एक रॉड को अटैच कर रहा है, और इसके दोनों एंड पे क्या है, मास है, दोनों एंड पे मास है। हाँ ये दोनों मास कैसे हैं, आइडेंटिकल हैं, एम, दोनों मास कैसे हैं, आइडेंटिकल है। और फिर एक लेड का बॉल ले रहा है इस तरफ और एक इस तरफ। अब ये टू डी डायग्राम है, इसके लिए ऐसा दिख रहा है, बाकी है क्या कि ये जो है ये रॉड ऐसे लटका रखा है रॉड को, और यहाँ पे एक मास है एम, यहाँ पे एक मास है एम। अब क्या ले रहा है ये, यहाँ पे लेड का बॉल ले रहा है दो, एक इस तरफ एक इस तरफ। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। जब इस तरफ मास और इस तरफ भी है, मैं एक तरफ ही रख सकता हूँ, तीन हाथ नहीं है मेरे। तो अब क्या होना, ये अट्रैक्ट करेगा, ये क्या होना है, अट्रैक्ट करेगा, ऐसे इसकी तरफ आएगा। तो अब क्या होगा, यहाँ पे फोर्स लगना है, दोनों मास के सेंटर के बीच में क्या होगा, फोर्स लगेगा। तो मैं कहता हूं दोनों सेंटर के बीच का डिस्टेंस क्या है भाई, स्मॉल डी। दोनों सेंटर के बीच का डिस्टेंस क्या है, स्मॉल डी। यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, वापस से यहाँ पे भी क्या है, डिस्टेंस क्या है, स्मॉल डी। तो चलो सोचते हैं, तो फोर्स क्या लगना है, हाँ, और ये जो पूरा लेंथ, ये लेंथ क्या है, एल है। तो ओ से यहां तक का लेंथ क्या है, एल बाय टू, यहां तक का लेंथ क्या है, एल बाय टू, ठीक है, याद रखोगे। तो अब क्या होगा, तुम फोर्स खोजना चाहो तो, तो देखो ये जो है ये फोर्स क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा, ये फोर्स भी अट्रैक्टिव होगा, पर इसके चक्कर में क्या हो रहा है, ये जो है ये रोटेट कर रहा है, ये रॉड क्या कर रहा है भाई, रोटेट कर रहा है, रोटेट कर रहा है तो हाँ रोटेट कर रहा है तो क्या होगा, तुम देखोगे कि टॉर्क लगना है, यहाँ पे टॉर्क का डायरेक्शन क्या है, कुछ ऐसा, यहाँ पे कैसा है, ऐसा। तो दोनों ही टॉर्क क्या है भाई, सेम डायरेक्शन में, दोनों ही टॉर्क क्या है आपके सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में। तो ये देखो ये भी क्या है क्लॉकवाइज, ये भी क्या है क्लॉकवाइज, ठीक है। तो टोटल नेट टॉर्क क्या होना है, हाँ तो उससे पहले मैं निकालता हूं फोर्स। तो फोर्स क्या होने वाला है, तो फोर्स होगा जी एम एम डिस्टेंस का square means D square, G M M D square, ठीक है। अब नेट टॉर्क क्या होगा, नेट टॉर्क होगा आपका हाँ G M M D square L by two. इसकी वजह से फोर्स और डिस्टेंस के बीच का ये जो एल बाई टू है, इसके बीच का एंगल क्या है, 90 है। दिख रहा है फोर्स कैसा होना है, फोर्स ऐसा रहेगा, हाँ तो यहाँ पे एंगल क्या बन रहा है, 90 ही बन रहा है, ठीक है। तो मतलब यहाँ तक हाँ G M M D square L by two plus G M M D square L by two. तो नेट टॉर्क क्या है भाई, कितनी बार ये चीज सेम चीज दो बार है, हाँ तो two G M M D square L by two, two से टू गया, क्लियर। तो ये हो रहा है आपका net torque G M M D square into L, clear. अब ये तो एक तरीके से, हाँ एक तरीके से। अब क्या करता हूं, दूसरे तरीके से हम लोग निकालते हैं। दूसरे तरीके से क्या होना है, हाँ कि अब ये क्या कर रहा है भाई, रोटेट कर रहा है ऐसे। अब जब ये रोटेट कर रहा है तो यहाँ पे जो थ्रेड है ये क्या हो रहा है, ट्विस्ट हो रहा है, हाँ ट्विस्ट होगा कि नहीं होगा, ऐसे ट्विस्ट हो रहा है। तो यहाँ पे जो टॉर्क है, हाँ यहाँ पे मैं बोलता हूँ टाउ जो है, ये टाउ क्या है, torque per unit angle. Torque क्या है भाई अपना, मतलब ये टाउ सिंबल क्या बता रहा है, टॉर्क पर यूनिट एंगल। तो नेट टॉर्क क्या होगा, नेट टॉर्क होगा अपना टाउ थीटा। हाँ पर यूनिट एंगल के लिए टाउ है, तो थीटा एंगल के लिए क्या होगा, टाउ थीटा। तो अब देखो मुझे क्या क्या पता है, मुझे जी पता है, हाँ सॉरी जी नहीं पता है, जी तो खोजना है अपने को, हाँ मास पता है, ये वाला, ये वाला छोटे का मास पता है, बड़े वाले का मास पता है, इन दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस पता है, रॉड के बीच का लेंथ पता है, मैं टाउ मेजर कर लूंगा, हाँ मतलब कितना एंगल ट्विस्ट हो रहा है ये भी पता है मुझे। तब तो बचा क्या, ये है इक्वेशन वन और ये है इक्वेशन टू। क्या लिख सकता हूं मैं, from equation one and two होना क्या है, G M M D square into L is equal to tau theta. तो यहाँ से बहुत आसानी से मैं क्या कर सकता हूँ, कैपिटल जी की वैल्यू खोज सकता हूँ, ठीक है। सो अब, अ, अब यहाँ से जी की वैल्यू मिल जाएगी बस। इसके बाद हम लोग अब क्या करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक चालू करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका द ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। हाँ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी बोल सकते हैं आप। तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूं अभी। तो देखो ये अर्थ, अर्थ है, ये है रेडियस आर ई, यहाँ पे कोई मास रखता हूं मैं एम, यहाँ पे कोई मास रखता हूं एम। तो मैं जान रहा हूं अब, हाँ, इतना सब कुछ पढ़ने के बाद कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है भाई, G M E M. अर्थ का मास सही है, और अर्थ का मास क्या है ना, उसके सेंटर ऑफ मास पे, और सेंटर ऑफ मास क्या है, सेंटर में, अर्थ के सेंटर पे। तो फोर्स क्या होना, G M E M R E square. हाँ, क्यों? क्योंकि भाई ये एम है ही कितना बड़ा, अब तुम अपने आप को देख लो, अर्थ के सामने तुम्हारा साइज कुछ है क्या, नहीं है। तो G M E M R E square. तो और फोर्स कितना लगता है आपके ऊपर, जो वेट है आपका, वेट क्या है, एम जी, वेट भी क्या है, फोर्स ही है, ग्रेविटी की वजह से लगने वाला फोर्स। तो M G is equal to G M E M R E square, M से एम गया, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है, G M E upon R E square, ठीक है, ये है आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। सब मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। हाँ, बहुत सिंपल है। हाँ, अब डेंसिटी ऑफ अर्थ निकालेंगे हम लोग, पर अभी के लिए नहीं। हाँ, एकदम सिंपल सिंपल जो एनसीईआरटी के टॉपिक्स है वो मैं आपको कवर करके दूंगा पूरे। तो नेक्स्ट टॉपिक है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन above the surface of earth, ठीक है। तो अब ये अर्थ है, अर्थ का सेंटर यहां से यहां तक का डिस्टेंस है आर ई, और अर्थ का मास क्या है भाई सेंटर पे एम ई। अब क्या बोल रहा हूं, कोई एक ऑब्जेक्ट है, कोई एक ऑब्जेक्ट है एट अ डिस्टेंस h from the surface of earth, कोई एक ऑब्जेक्ट है जो एच हाइट पे है, तो इसके ऊपर लगने वाला ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या होने वाला है? तो हाँ एकदम सिंपल है, force at height h, force at height h क्या होना है? G M E M upon distance का स्क्वायर, अर्थ के सेंटर से उस मास के सेंटर तक का डिस्टेंस, तो अर्थ के सेंटर से सरफेस तक का डिस्टेंस आर ही है और सरफेस से उस पॉइंट मास जो भी मास ऑब्जेक्ट है उसके सेंटर तक का डिस्टेंस क्या है? एच है। तो डिस्टेंस क्या होने वाला है? आर ई प्लस एच का स्क्वायर, ठीक है। ये बना अपना इक्वेशन वन, ठीक है। तो अब हाँ, अब दूसरा फोर्स एट हाइट एच क्या होने वाला है? M G at height H. G क्या है? फंक्शन है एच का अभी के लिए, जी क्या भाई फंक्शन है एच का, तो इसको बोलता हूं इक्वेशन टू। हाँ अब ए भाई जाओ ऊपर, हाँ from equation one and two क्या होने वाला है? M G at height H is equal to G M E M upon R E plus H का स्क्वायर। हाँ G M E M R E plus H का स्क्वायर, एम से एम गया, एम से एम गया, तो gravitational acceleration at height H क्या होना, ये होगा G M E R E plus H का स्क्वायर। क्लियर है? ये होगा आपका gravitational acceleration at height H. खत्म नहीं हुआ अभी तो और है। हाँ अभी क्या करता हूं मैं इसको, हाँ इतना लिखा होगा आपने, स्क्रीनशॉट ले लो, हाँ क्योंकि अभी तो और हो, और है अभी खेला हो बे। तो देखो यहाँ पे G at height H G M E, अगर मैं आर ई स्क्वायर कॉमन ले लूं तो यहाँ पे एच के पास क्या है, हाँ ये देखो, हाँ इसको मैं ऐसे लिखता हूं, ये एच है, एच है और ये स्क्वायर था, क्लियर है। अब अगर मैं आर ई का मल्टीप्लाई करूं, आर ई का डिवाइड करूं, कोई दिक्कत नहीं ना। तो यहाँ पे क्या होना, G M E R E square क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, ऊपर पूरे में आर ई था, आर ई बाहर बचा क्या ब्रैकेट के अंदर, One plus h upon R E का होल स्क्वायर। हाँ देखो आर ई बाहर निकलेगा, दोनों के ऊपर क्या रहेगा, सबके ऊपर स्क्वायर आएगा, ठीक है। स्क्वायर में से बाहर निकल रहा है ना तो स्क्वायर आएगा, ऐसा नहीं कि स्क्वायर गायब कर देना, ठीक है। अब ये डिवाइड में ऊपर जाए तो जी एट हाइट एच। अब ये चीज जो है ये अभी हमने क्या देखी, G M E R E square क्या है, small G, G M E R E square क्या है, small G, one plus H upon R E power minus two. तो अब देखो जब कभी ऐसा होता है, हाँ जब कभी ऐसा होता है तो क्या होता है, अगर मैं one plus x power minus n लिखता हूं तो ये क्या होता है, one into minus n x. हाँ ये पर कब, जब x is very much smaller than one, ठीक है। चाहे तो आप इसको क्या कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो कि one plus zero point zero zero five power minus two, हाँ तो ये क्या हो जाएगा, one upon one point zero zero five का स्क्वायर। करके देखो, करके देखो क्या आना है, पॉइंट नाइन नाइन आएगा। और सेम इसको ऐसे भी करके देखो, one one minus two times zero point zero zero five क्या आएगा, पॉइंट नाइन नाइन ही आएगा। दोनों ही केस में क्या होना है, पॉइंट नाइन नाइन ही आएगा। बस ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये सारी चीजें तो एकदम कॉमन, ठीक है, देख सकते हो। तो जी एट हाइट एच क्या होना है, जी वन माइनस पावर क्या होगा, सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू एच अपॉन आर ई, समझे बराबर। ये है gravitational acceleration at height H. कौन से हाइट के लिए भाई, उस हाइट के लिए जो हाइट क्या कंपेरेबल है अर्थ के। हाँ जैसे ये क्या है, आर ई क्या है सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, तो एच क्या होना चाहिए, कम से कम पचास किलोमीटर, दस बीस किलोमीटर ऐसा। ये नहीं कि पचास मीटर, सौ मीटर, दो किलोमीटर, उस पे नहीं चलेगा, उस पे ये सब कुछ नहीं होना है, ठीक है। तो अब क्या होगा, हाँ when h is very much less than R E, तो सेकंड क्वांटिटी क्या हो जाएगी, नेग्लेक्ट हो जाएगी। तो जी एट हाइट एच क्या होना है, जी, समझे। नहीं तो क्या होता, टेरेस पे चले जाओगे, टेरेस पे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कम हो जाएगा, बस उड़ जाते हो क्या, पापा की परी बन के उड़ पाते हो नहीं ना। तो ये क्या है, हाँ भाई जब हाइट एट एच पे पहुंच रहा हूं तो एच क्या होना चाहिए, कंपेरेबल होना चाहिए अर्थ के, तभी क्या होगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन चेंज होगा, नहीं तो नहीं चेंज होगा। वरना क्या होता, टेरेस पे जाते उड़ने लगते तुम, समझे। तो अब ये हुआ। अब बात करते हैं किसकी, below the surface of earth.
बिलो के लिए क्या होना है, तो ये है वापस से अर्थ, हाँ अर्थ है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इसमें डेप्थ डी पे कोई एक मास ऑब्जेक्ट रख दिया, बराबर, डेप्थ डी पे कोई एक मास ऑब्जेक्ट रख दे रहा हूं मैं। हम्म, तो जब डेप्थ डी पे रख दे रहा हूं, अरे यार ये इसको थोड़ा सा जो है बैलेंस करना पड़ेगा, ये रखो डेप्थ डी, ठीक है। ये मास क्या है, पूरे अर्थ का मास क्या है भाई, एम ई, पूरे अर्थ का मास क्या है, एम ई, ठीक है। पर यहां से मैं जान रहा हूं अर्थ के सेंटर का डिस्टेंस क्या होता है, आर ई होता है, अर्थ का रेडियस क्या है, आर ई है। तो अब किया क्या जाए, हाँ जब डेप्थ डी पे तुम कोई मास ऑब्जेक्ट एम रख दे रहे हो, तो अब ये जो डिस्टेंस बच रहा है, ये डिस्टेंस क्या है, आर ई माइनस डी, ये डिस्टेंस क्या है, आर ई माइनस डी, खोजो। हाँ तो बिलो के लिए क्या होना है, तो देखो ये जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन जो है, हाँ इस, इस कलर से ये पोर्शन जो है, जो मैं इसे शेड कर रहा हूं, इसकी वजह से क्या होना, कोई फोर्स लगेगा नहीं, एक्चुअली फोर्स लगेगा पर नेट इक्वल एंड अपोजिट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, नेट फोर्स जो है इन येलो वाले रीजन की वजह से जीरो होगा। सिर्फ ये जो अंदर है, ये वाला जो फोर्स है, मतलब ये वाला जो रीजन है, हाँ इसकी वजह से क्या होगा, इस स्मॉल एम पे फोर्स लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, इस वाले की वजह से क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो अब फोर्स एट डेप्थ डी क्या होना है भाई, फोर्स एट डेप्थ डी होगा आपका, हाँ फोर्स एट डेप्थ डी होगा जी एम, हाँ मैं बोलता हूँ ये जो अननोन मास है, ये जो व्हाइट पोर्शन वाला मास है, इसका मास क्या है, एम है, ठीक है, जी एम एम डिस्टेंस का square, R E minus D का स्क्वायर, ठीक है। वापस से इक्वेशन वन, अब फोर्स एट डेप्थ डी क्या होना है, M gravitational acceleration at depth D, ठीक है। इक्वेशन टू लिख तो दिए, पर अब क्या होगा, ये जो मास एम है पता है क्या तुमको, हाँ नहीं पता है, तो पहले तो ये मास एम खोजना पड़ेगा, तब ये डेप्थ डी पे एक्सेलरेशन खोजे, कोई मीनिंग है, वरना कुछ नहीं। हाँ तो देखो एकदम सिंपल करता हूं मैं, ज्यादा कोई तामझाम करना नहीं है। जब अर्थ का रेडियस क्या था, आर ई था, हाँ अर्थ का रेडियस आर ई था, तो क्या हो रहा है, when हाँ, we take earth radius R E, then we know mass of earth क्या है भाई, एम ही है। जब पूरा अर्थ कंसीडर कर रहा हूं जिसका रेडियस आर ई है तो उसके लिए मास क्या है, एम ही है। तो वॉल्यूम क्या है, वॉल्यूम क्या होना है, four by three pi R E cube is equal to M E. Four by three pi R E cube के लिए क्या है भाई, एम ई है। हाँ एक सेकेंड, चल भाई ऊपर चल। हाँ तो जब मैंने वॉल्यूम क्या ले लिया है, four by three pi R E minus D का क्यूब, तो मास क्या है, एम है। अब एम क्या है पता नहीं है तो खोजो, तो एम क्या होगा आपका, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा मैं ऐसे, तो एम क्या होना है, M E times four by three pi R E minus D का cube, four by three pi R E minus D का cube upon four, four by three pi, हाँ फोर बाय थ्री पाई, एक सेकेंड, आर ई का cube, four by three pi, four by three pi cancel out. तो यहां पे एम की वैल्यू दिख रही है अपने को, एम की वैल्यू क्या है, आर ई माइनस डी का cube M E upon R E cube. Clear? तो अब इस एम को उठाए कहां रखता हूं मैं, इक्वेशन वन में, पुट एम इन इक्वेशन वन। तो क्या होना है ये, जी एम की जगह आर ई माइनस डी का cube into M E upon R E minus D का square, R E minus, oh sorry square तो ये रहा, इसके लिए क्या है, एम की वैल्यू क्या है, आर ई माइनस डी का cube M E upon R E cube, और ये आर ई माइनस डी का स्क्वायर, हाँ इंटू एम, ठीक है।
और फोर्स एट डेप्थ डी क्या है भाई, M, G at depth D, M से एम कैंसिल। अब, अब मुझे इन सब की जरूरत नहीं है। तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन एट डेप्थ डी क्या होना है, आर ई का डी का स्क्वायर है, हाँ दो बार था तीन बार था एक बार गायब, तो बचा क्या, जी एम ई, हाँ R E minus D upon R E cube है, आर ई क्यूब मतलब R E square into R E लिख सकते हैं। तो ये क्वांटिटी वापस से क्या होना है, ये क्या होगा, small g R E minus D upon R E. लिखो, हाँ इसको करते हैं हम लोग, G R E by R E minus D upon R E गया। तो जी एट डेप्थ डी क्या होना है, G one minus D upon R E. Clear. अब अगर मैं वापस से वही केस ले लूं, हाँ कि तुम खड्डा खोदते हो तो क्या होता है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन चेंज हो जाता है क्या? तो थोड़े से के लिए चेंज नहीं होना है, when d is very much smaller than R E, तो जी एट डेप्थ डी क्या होता है, इक्वल टू जी के बराबर, ठीक है। सो, इसके ऊपर एक मैंने देखा है जेई में पीवाईक्यू में क्वेश्चन है, ठीक है, जल्द ही पीवाईक्यू के भी सेक्शन लेके आऊंगा मैं, ठीक है, ओके। तो ये आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन एट डेप्थ डी, ठीक है। सो अब, अब मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। ओहो कहाँ गया, हाँ, सो आपका नेक्स्ट टॉपिक क्या है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होना है, तो देखो जब भी आप क्या करोगे, किसी ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट वर्क करोगे, ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट वर्क करोगे, तो जो वर्क करोगे वो वर्क ही क्या होना है, पोटेंशियल एनर्जी की तरह स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो टॉपिक है अपना ग्रेवी, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में क्या होना है, तो देखो भाई, जब भी किसी ऑब्जेक्ट को, हाँ मैं क्या कर रहा हूं, यह है अर्थ, हाँ यह है अर्थ, अर्थ का मास है एम, यह है इसका रेडियस वेक्टर आर ई। अब क्या बोलता हूं मैं, इसको किसी एक, हाँ इंफिनिटी से, हाँ जब पोटेंशियल एनर्जी क्या है, जीरो है, मतलब अर्थ का कोई अट्रैक्शन रिपल्सन कुछ नहीं हो रहा है, तो वहां से क्या कर रहा हूं मैं, अर्थ की तरफ लेके आने की कोशिश कर रहा हूं, वहां से अर्थ की तरफ लेके आने की कोशिश कर रहा हूं, हाँ एट ए डिस्टेंस आर। हाँ तो अब क्या होना है, जो आप ये वर्क करो, ये वर्क ही क्या होना है भाई, पोटेंशियल एनर्जी की तरह स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये कितना स्टोर होना है, तो मैं अब क्या करूंगा, मैं इंफिनिटी से क्या बोलता हूं, चलो इस पॉइंट पे लेके आ रहा हूं, ये लोकेशन क्या है आर वन, ये लोकेशन क्या है आर वन। तो अब क्या करें, क्या मैं इसको पूरा ऑब्जर्व करते बैठूंगा ऐसे? नहीं, पूरा ऑब्जर्व करते बैठूंगा। अभी के लिए मैं कहता हूं कि चलो मैं डायरेक्ट इंफिनिटी वाला केस नहीं लेता हूं, हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ तुम लोग। मैं बोलता हूं कि चलो ये लोकेशन है are to, हाँ ये लोकेशन है are to, are to से क्या कर रहा हूं, इस मास एम को मैं लेके आ रहा हूं आर वन, ठीक है। तो अब क्या होना, तो इतना सिंपल नहीं होगा ये कि अब अगर मैं are to से आर वन पे लेके आने जा रहा हूं, हाँ या फिर इनिशियल पोजीशन आर वन कर देता हूँ, चलो ये भी कर देते हैं, हाँ जैसा एनसीईआरटी में सेम टू सेम वैसा कर दे रहा हूँ, नहीं तो फिर उसमें भी तुम लोग एनसीईआरटी देखोगे तो कंफ्यूज होगे। ये क्यों हो रहा है भाई, आर वन ही क्यों आ रहा है बार बार, R two R one, initial position क्या है आर वन, आर वन से क्या कर रहा हूँ are to पे लेके आ रहा हूँ। अब आर वन बहुत दूर हो सकता है, हाँ तो अब क्या करूंगा मैं, पूरा ऑब्जर्व करते बैठूंगा क्या? नहीं, मैं क्या करता हूँ कहीं पे ऑब्जर्व करता हूं जहां पे डिस्टेंस क्या है आर है, जहां पे डिस्टेंस क्या है भाई आर है, जैसे ये पॉइंट है यहाँ पे डिस्टेंस are है, और यहां से भी क्या कर रहा हूं मैं छोटे से डिस्टेंस के लिए ऑब्जर्व करूंगा डी आर के लिए, ये नहीं कि ऑब्जर्व कर, नहीं तो यहां से यहां तक लेके आने में ऑब्जर्व करते बैठ गए तो हो गया खेल खत्म। हाँ पांच किलोमीटर दूर है, पांच किलोमीटर से किसी मास एम को लेके आ रहे हो, कैसे ऑब्जर्व करोगे तुम? तो क्या करता हूँ छोटा सा ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन करता हूँ, उसके बाद क्या करूँ होल का इंटीग्रेशन कर लूंगा, ठीक है, होल का क्या कर लूंगा मैं इंटीग्रेशन कर लूंगा। तो यह है पॉइंट पी, तो फोर्स एट पॉइंट पी, हाँ तो ये क्या होने वाला है, force G M E M, distance क्या है, सेंटर से ले रहा हूं, आर स्क्वायर। हाँ तो वर्क कितना होना है छोटे से डिस्प्लेसमेंट डी आर के लिए, तो वर्क होगा छोटा सा एफ डी आर। हाँ एफ दिख रहा है ना, सब दिख रहा है। एफ डी आर, एफ क्या है, G M E M R square D R, छोटा सा वर्क है। तो मुझे टोटल वर्क जानना है और जो वर्क होगा वही क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी होगा। तो इसके लिए क्या करूंगा मैं, इंटीग्रेट करूंगा। तो ये लोकेशन क्या है, आर वन से लेके आ रहा हूं कहां पे, are to पे। तो लिमिट क्या डिसाइड हुई, आर वन से are to. अब डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन, डब्ल्यू जी बाहर, एम ई बाहर, हाँ जी बाहर, एम ई बाहर, एम बाहर, R one to R two D R by R square. अब इसका इंटीग्रेशन करो, तो इंटीग्रेशन के लिए फॉर्मूला क्या है? हाँ फॉर्मूला एकदम सिंपल है, जो वर्क है वही क्या है, पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। तो W की जगह मैं लिख देना potential energy G M E M, हाँ आर की पावर माइनस टू, आर की पावर माइनस टू, ओ अभी नहीं, ये वाले ब्रैकेट का बहुत इंपॉर्टेंस है भाई, यहाँ पे जब इंटीग्रेशन चल रहा है तो आर की power minus two D R, R one to R two. Integration का फॉर्मूला क्या है, X N D X power plus one divide by power plus one plus C, ठीक है। पर जब लिमिट गिवन है तो सी नहीं लिखते हम लोग, ठीक है। G M E M minus two plus one upon minus two plus one, एक बार इंटीग्रेशन हो गया, फिर स्क्वायर ब्रैकेट लगाते हैं और उसके बाहर लिमिट रखते हैं। तो अब क्या होना है, G M E M R की power minus one upon minus one, R one to R two, हाँ R one to R two. तो अब माइनस वन बाहर, minus G M E M one upon R, R one to R two, ठीक है। अब अब क्या करता हूं मैं, यहां पे रखो v is equal to minus G M E M, पहले अपर लिमिट minus lower limit, ठीक है। तो ये क्या है आपका पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। अब चाहे तो इसमें आप क्या कर लो, माइनस का मल्टीप्लाई कर लो अंदर, तो ये क्या हो जाना है, G M E M one upon R one minus one upon R two, sign change, जो माइनस है वो प्लस, जो प्लस है वो माइनस। अब क्या करता हूं मैं, अब एक स्पेशल केस लेता हूं जिसकी बात हम शुरुआत से कर रहे हैं, हाँ, कि सपोज कर लिया जाए एम वन जो है इंफिनिटी पे, इंफिनिटी मींस वहां पे कोई भी क्या हो रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लग रहा है, तो आर वन क्या है भाई, इंफिनिटी है, are to क्या है, आर है, तो बताओ लगने वाला फोर्स क्या है, हाँ, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या है, सॉरी, तो V G M E M one upon infinity minus one upon R, तो ये क्या होने वाला है, minus G M E M by R, ये होगा आपका पोटेंशियल एनर्जी। क्लियर? सो हाँ, जिसकी हमें जरूरत पड़ने वाली है अभी, सो लिख लो ये, हाँ स्क्रीनशॉट ले लेना। हाँ चलो, वैसे अगर साथ साथ लिखते जाओगे तो ज्यादा बेटर है। हाँ अब देखो ये पूरा टॉपिक है यहाँ पे, ले लो स्क्रीनशॉट ले लो। मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। हाँ नेक्स्ट पॉइंट क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट, एस्केप स्पीड। अब ये एस्केप स्पीड क्या होता है, सो देखो, जब किसी ऑब्जेक्ट को आप थ्रो कर रहे हो, किसी ऑब्जेक्ट को आप थ्रो कर रहे हो, हाँ जैसे अगर मैं कहूँ ये अर्थ है, ये अर्थ है, यहां से आप क्या कर रहे हो, उसको थ्रो कर रहे हो, हाँ यहां से थ्रो कर रहे हो तो क्या होना है, इसने यहाँ पे पहुंच जाना है, हाँ थ्रो कर रहे हो तो क्या होगा, प्रोजेक्टाइल करेगा और गिर जाएगा। फिर यहाँ पे पहुंचा, हाँ ज्यादा स्पीड बढ़ाओगे तो और स्पीड बढ़ाओगे, यहाँ पहुंचा, एक टाइम क्या होगा, जब इतना स्पीड बढ़ा दो घूम के इधर आ जाए, तो ये क्या बनेगा, सैटेलाइट बनेगा। ये क्या होगा आपका, सैटेलाइट होगा। सैटेलाइट ऐसे इतने स्पीड से थ्रो करते हैं कि वो क्या करे, अर्थ के चारों तरफ ऑर्बिट करने लग जाए, ठीक है, जैसे मून है, हाँ, या फिर कोई सैटेलाइट आप फेंकते हो तो इस स्पीड से थ्रो करना पड़ता है। एस्केप स्पीड क्या होना है, मैं इसको थ्रो करूं और ये रिटर्न ही ना आए, समझे, रिटर्न ही ना आए। तो एक्चुअली ये जो है किसके ऊपर काम करना है, escape speed, conservation of energy के ऊपर, ठीक है। तो चलो चालू करते हैं एस्केप स्पीड। तो मैं क्या कर रहा हूं, अगर मैं क्या कर रहा हूं किसी ऑब्जेक्ट को, हाँ किसी ऑब्जेक्ट को मैं कुछ we speed से थ्रो करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, कुछ we speed से थ्रो करने की कोशिश कर रहा हूं, मैं उसको एस्केप करवाना चाह रहा हूं। तो लेट बोलता हूं कि मैं क्या कर रहा हूं, इसको, ये है आर ई, हाँ, और ये है मास एम, हाँ इसको क्या कर रहा हूं, चलो इस मास एम को आ, मास एम को क्या करते हैं हम लोग, थोड़ा दूर लेते हैं अभी के लिए, हाँ, कि कोई कंफ्यूजन ना हो। हर बार हम क्या करेंगे, अर्थ के सरफेस से ही नहीं, ये डिस्टेंस यहाँ तक है आर ई, और इसके बाद क्या एच, यहाँ पे अपना मास है, ठीक है, यहाँ कहीं मास एम। अब इसको मैं थ्रो कर रहा हूँ, हाँ, अब इसको थ्रो करना, कुछ हाइट से थ्रो करना है, इसका मतलब ये है सिंपल सा। तो क्या होना, इसकी स्पीड क्या है, v। मैंने स्पीड क्या दी भाई, एस्केप स्पीड दे रखी है v। तो होना क्या है, हाँ वैसे आप चाहे तो इसको v भी बोल सकते हो, हाँ चलो इसको मैं v ही बोलता हूं अभी के लिए। तो क्या होने वाला है, इनिशियल एनर्जी क्या होगा, इनिशियली क्या होने वाला है, मैं इसको स्पीड दे रहा हूं मतलब काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ एम वी स्क्वायर। अब अर्थ से कांटेक्ट में है, मतलब अर्थ के आसपास है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होना है, minus G M E M upon R E plus H. Gravitational force लग रहा है, इसके लिए यहाँ पे कौन होना है भाई, पोटेंशियल एनर्जी होना है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला भी देखा हमने, जी एम ई एम, जब नहीं M E M, M one M two भी था वहां पे, तो G M E M R E plus H, ये तो अर्थ की वजह से ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है ना, तो इसी के लिए ऐसा है। अब फाइनल एनर्जी क्या होगा, फाइनली क्या होगा, अर्थ की ग्रेविटी से बाहर निकल जाना, एस्केप हो गया मतलब अर्थ की ग्रेविटी को छोड़ के चला गया, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट ही नहीं बचेगा, पोटेंशियल एनर्जी होगा ही नहीं, उसके पास क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ kinetic energy, half M V F square, half M V F square. मैं जानता हूं एनर्जी क्या है, कंजर्व है, तो इनिशियल एनर्जी किसके इक्वल है, फाइनल के। तो क्या होना है, half M V square minus G M E M upon R E plus H is equal to half M V F square. हाँ, हाफ एम वी एफ स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करता हूं मैं कि ऐसा मानते हैं कि एच क्या है, चलो स्मॉलर है, हाँ बाकी आप आ, बाद में भी लोगे तो भी चलेगा। हाँ ऐसा मानता हूं कि मैंने जो इनिशियल एनर्जी दी है, हाँ मैं जो वी आई स्पीड दे रहा हूं वो क्या इतना ही हो कि भाई वो अर्थ के ग्रेविटी को छोड़े तो क्या हो जाए, खत्म हो जाए। जो मैं एनर्जी दे रहा हूं वो इतना ही एनर्जी दे रहा हूं कि अर्थ की ग्रेविटी को छोड़ के खत्म हो जाए, रुक जाए वो बाहर जाके, ठीक है। तो क्या होना है, तो देखो एकदम मैं एकदम सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो मैं तुमको सौ रुपया दे रहा हूँ कोई सामान लेके आने के लिए, हाँ अब मुझे पता नहीं कितने का, मैंने तुमको दे दिया कि भाई सौ रुपया, और मान ले जाए वो सामान क्या हो गया, अस्सी में ही आ गया, तो बीस रुपया तुम्हारे पास बच गया। तो वही मैं जो इनिशियल एनर्जी दे रहा हूँ, हाँ, वो अर्थ की ग्रेविटी छोड़ने के बाद भी कुछ बच जाएगा, तो क्या होगा, फाइनल एनर्जी होगा ये काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। अब काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, देखो काइनेटिक एनर्जी हमेशा होता है पॉजिटिव, मास पॉजिटिव है, वीएफ का स्क्वायर है, मतलब वेलोसिटी भले नेगेटिव हो पर क्या होगा वो पॉजिटिव हो जाना, तो हाफ एम वी स्क्वायर क्या होगा, minus G M E M upon R E plus H क्या होना, ऑलवेज पॉजिटिव और ग्रेटर देन जीरो। अब पॉजिटिव और ग्रेटर देन जीरो में ग्रेटर देन जीरो जो है इसको मैं नेग्लेक्ट करना चाह रहा हूँ। कैसे नेग्लेक्ट करूंगा, तो देखो अब मैं जो एनर्जी दे रहा हूँ वो इतना ही दे रहा हूं कि अर्थ ग्रेविटी को छोड़ सके बस, समझ रहे हो कि मैं तुमको क्या कर रहा हूं, मैं तुमको सौ रुपया दे रहा था, अस्सी रुपया का सामान है, बीस रुपया बच गया, पर अगर मुझे सामान का रेट पता हो तो मैं क्या करूंगा, तो मैं अस्सी रुपया ही दूंगा कि भाई तुम सामान खरीदो और पैसा खत्म हो जाए, समझे, ताकि अगली बार तुम मेरा सामान लेने ही ना जाओ, समझ रहे हो। मैं तुमको भेज रहा हूं तो तुम किस लालच में जाओगे कि हाँ भाई चलो कुछ पैसा बच जाए कुछ खा पी लेंगे, पर अगर मैं इतना ही पैसा दूं कि खत्म हो जाए पैसा तो क्या करोगे, अगली बार बहाना कर दोगे कि नहीं मैं नहीं जा पाऊंगा कुछ काम है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं करते हैं, ये इस मास ऑब्जेक्ट के लिए भी ऐसा ही करते हैं कि हम लोग इतना ही एनर्जी दें कि बाहर जाकर रुक जाए, ठीक है, ताकि अगली बार जाने में ये भी आनाकानी करना चालू कर दे। तो अब क्या होगा, हाफ एम, जब ये इक्वल टू जीरो हो जाएगा तो यही स्पीड को आप क्या बोलोगे, एस्केप स्पीड, समझ रहे हो। When V F equal to zero, V becomes V, बराबर half M V square minus G M E M upon R E plus H equal to zero, minus equal to उस साइड क्या भाई, plus G M E M upon R E plus H. M से एम गया तो वी स्क्वायर क्या आया, two times G M E upon R E plus H. अब मैं क्या करता हूँ, वापस से ये वी जो है इसको रूट ले ले रहा हूं, तो two G M E upon R E plus H. वापस से स्पेशल केस लेते हैं। स्पेशल केस क्या है कि H is very much smaller than R E, तो वी क्या हो जाएगा, under root two G M E upon R E. Clear है? आर ई का मल्टीप्लाई आर ई का डिवाइड, कोई दिक्कत? ये G M E R E into R E मतलब आर ई का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, हाँ आर ई का स्क्वायर क्या हो जाना है, under root two G R E, बराबर। सब देखो अगर मैं एस्केप स्पीड की वैल्यू निकालता हूं तो ये क्या होगा, two into nine point eight into sixty four hundred kilometre होता है, तो मैं इसको ऐसे लिखूं six point four ten to the power six, solve करोगे तो क्या आएगा, eleven point two kilometre per second. इसका मतलब ये है कि अगर तुम किसी ऑब्जेक्ट को इतने स्पीड से थ्रो करो कि वो क्या कर दे, हाँ अगर वो अचीव कर ले रहा है eleven point two kilometre per second, तो क्या करें, अर्थ की ग्रेविटी छोड़ के चला जाएगा। ठीक है, क्लियर। सो अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। सो नेक्स्ट टॉपिक क्या है अपना, बस दो लास्ट टॉपिक बचे हैं। हाँ, अर्थ सैटेलाइट। सो देखो अर्थ सैटेलाइट के लिए क्या आने वाला है, यह है अर्थ। हाँ, अब अर्थ सैटेलाइट के लिए मैं क्या करूंगा, टाइम पीरियड खोजूंगा, न्यूटन बाबा वो सॉरी केपलर का थर्ड लॉ खोजेंगे हम लोग। ये है, ये है अर्थ, इसका radius R E, mass M E, और ये है कोई प्लेनेट जो क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, R E plus H, R E plus H. तो क्या होना है, अब ये क्या कर रहा है, प्लेनेट अगर सर्कुलर ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहा है, सर्कुलर ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहा है, इसका मतलब क्या है भाई, सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है। और ये सेंट्रीपिटल फोर्स किसकी वजह से अराइज हो रहा है, तो सेंट्रीपिटल फोर्स हो रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अराइज। तो एफसी क्या है, एफजी, एफसी मतलब M V square by radius क्या है, R E plus H, R E plus H, gravitational force G M E M R E plus H का स्क्वायर, एम से एम गया तो we square और ये आर ई प्लस एच से आर ई प्लस एच गया तो we square क्या आ रहा है, G M E upon R E plus H. ठीक है, तो अब वी क्या आ रहा है, under root G M E upon R E plus H.
हाँ, ये है आपका क्या है, वेलोसिटी। अगर इसको देखो अर्थ, अर्थ की वेलोसिटी के लिए, हाँ सैटेलाइट के लिए क्या होने वाला है, यहाँ पे एस्केप स्पीड और इसके बीच कुछ रिलेशन निकल रहा है, कमेंट सेक्शन में बताओ क्या रिलेशन है, ठीक है। अब क्या करते हैं हम लोग, अब जो है टाइम पीरियड निकालना है, तो मैं जान रहा हूँ स्पीड क्या होता है, distance upon time, distance upon time. तो डिस्टेंस क्या है, अब ये क्या कर रहा है, सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, सर्कुलर ऑर्बिट में घूमना, प्लेनेट जो है सर्कुलर ऑर्बिट में घूमते हैं सन के अराउंड, सॉरी अर्थ के अराउंड। हाँ ओहो प्लेनेट नहीं, सैटेलाइट जो है वो सर्कुलर ऑर्बिट में घूमते हैं और प्लैनेट्स इलिप्टिकल ऑर्बिट में, याद रखना। तो डिस्टेंस क्या है, two pi R E plus H upon time में बोलता हूं लग रहा है एक साइकिल कंप्लीट करने में टाइम क्या लग रहा है, टी। और वेलोसिटी क्या है भाई, अभी देखा आप लोगों ने, ये रहा सामने है, under root G M E upon R E plus H. मुझे क्या खोजना है, टाइम पीरियड खोजना है, टाइम डिवाइड में इक्वल टू उस साइड भेजो, two pi R E plus H divide में आया under root G M E upon R E plus H. हाँ तो अब ये R E plus H divide में तो कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। आर ई प्लस एच की पावर क्या है, वन है ऊपर वाले की। हाँ जो डिवाइड में उसका पावर क्या होना है, T two pi R E plus H one plus one by two under root G M E. Root मतलब क्या है, रूट मतलब है पावर वन अपॉन टू, जिनको ना समझ में आ रहा उनके लिए। हाँ ये है भाई G M E power one upon two power one upon two, ऊपर गया तो क्या हो जाएगा, बेस सेम, पावर क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो टाइम पीरियड क्या होना भाई, टाइम पीरियड होगा two pi R E plus H one plus one by two three by two upon G M E power one upon two. Time period का स्क्वायर करो, four pi square, four pi square upon G M E.
हाँ यहाँ पे क्या हो जाना है, R E plus H power cube. Q भाई स्क्वायर करोगे तो क्या होगा, इसका भी स्क्वायर होगा, इसका भी स्क्वायर होगा, इसका भी स्क्वायर होगा। टू से टू कैंसिल, बचा क्या, थ्री। टाइम पीरियड ये बचा, ठीक है। तो अब टाइम पीरियड में देखो ये four, four constant, pi constant, G constant, M E constant, तो K is equal K into R E plus H का क्यूब। वेरीफाई हो गया केपलर बाबा का थर्ड लॉ। टाइम पीरियड का square is equal to cube of semi major axis, ठीक है। इस time period, square of time period is directly proportional to the cube of semi major axis. Clear? अब लास्ट टॉपिक, लास्ट टॉपिक क्या है? Energy of an orbiting satellite, ठीक है। तो अब देखो वापस से अर्थ है, प्लैनेट्स हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं। ये अर्थ का मास, अर्थ का रेडियस है आर ई, हाँ मास है एम ई, रिवॉल्व कर रहा है, हाँ M at a distance R E plus H. क्या होगा भाई सेंटर, अब क्या होगा वापस से, हाँ गोल गोल घूम रहा है, मतलब क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है। और सेंट्रीपिटल फोर्स किसकी वजह से अराइज हो रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, M V square by R E plus H. Gravitational force G M E M upon R E plus H का स्क्वायर। ये गया इससे, एम से, ओ एम नहीं काटते, हाँ। तो देखो एम we square क्या है, G M E M upon R E plus H, equation one. अब काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी होता है अपना half M V square, half M V square from equation one. Kinetic energy क्या हो जाना है, हाफ एम वी स्क्वायर क्या है भाई, G M E M upon R E plus H. Clear? ये क्या बना भाई, काइनेटिक एनर्जी। हाँ अब इसको बोल लो इक्वेशन टू। अब क्या, अब बात करते हैं पोटेंशियल एनर्जी की। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? Minus G M E M upon R E plus H, यही तो पोटेंशियल एनर्जी है। तो टोटल एनर्जी क्या होना है? Kinetic energy plus potential energy. Kinetic क्या है? काइनेटिक एनर्जी है ना, हाँ, half G M E M upon R E plus H, और potential energy minus G M E M upon R E plus H. Common क्या है? कॉमन है G M E M upon R E plus H, half minus one. यहां क्या बचा? हाफ बचा, यहां कुछ नहीं दिख रहा, मतलब वन है। आधे में से एक गया, आधे में से एक गया तो क्या बचना है भाई? Minus half. So minus one upon two G M E M upon R E plus H. ये क्या है? Total energy. तो अब यहां पे देखो काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी के बीच रिलेशन देखो, सेम दिख रहा है, half G M E M upon R E plus H minus half G M E M upon R E plus H. क्या डिफरेंस है? खाली इस माइनस का। हाँ, तो क्या बोलता हूं मैं, हाँ, कि भाई काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या है? माइनस ऑफ टोटल एनर्जी है। हाँ, और यहां पे देखो पोटेंशियल एनर्जी के लिए, अब ये पोटेंशियल एनर्जी के लिए क्या होना, potential energy minus G M E M on R E plus H. हाँ, टोटल एनर्जी में दिख रहा है। तो अगर मैं यहां लिखना चाहूं टोटल एनर्जी में माइनस वन अपॉइंट टू रहने दो, हाँ माइनस वन अपॉइंट टू रहने दो, G M E M upon R E plus H, O minus को काउंट कर लो यार, हाँ माइनस को काउंट कर लो, सो वन अपॉइंट टू बाहर निकालो, minus G M E M on R E plus H क्या है? पोटेंशियल एनर्जी है। तो इसका मतलब क्या है भाई कि पोटेंशियल एनर्जी क्या है? Two times of total energy. ठीक है, सो ये था आपका एनसीईआरटी का पूरा चैप्टर। हाँ, मैं जल्द ही एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स भी लेके आऊंगा। हाँ, बस एक बार एग्जाम का मौसम खत्म हो, फिर उसके बाद देखेंगे हम लोग बहुत सारे टॉपिक। सो आज अपना Chapter 7 ग्रेविटेशन खत्म हो रहा है। हाँ, एग्जाम्पल और एक्सरसाइज के लिए नेक्स्ट वीडियो आएगी। तो पूरा लाइन बाय लाइन सारे कॉन्सेप्ट देख लो। हाँ, कहीं पे कुछ भी ना समझ में कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, रिवाइज करते रहो।